अब शानन पावर प्रोजेक्ट का बच्चा सवाल पूछे तो निश्ची तोर पर अच्ची आ रहा होगा हमाचल प्रदेश विधान सभा में सोंवार को बाल सत्र आयू जित किया गिया सत्र में सत्ता पक्ष और विपक्ष की भूमी का संभाले बच्चों में तीकी बहस भी देखने को मिली बच्चों ने हमाचल विधान सभा में प्रदेश के विभिन विश्यों पर सवाल उठाए 68 बच्चों ने हमाचल के 68 विधायकों की तरह काम किया डिजिटल बाल मेला की ओर से हिमाचुल प्रदेश विधान सभा के तत्वा धान में इस बाल सत्र का आयूचन हुआ, सदन में प्रदेश की वर्तमान राचने तिक समाजिक विशो को बच्चो के द्वारा उठाए गया। पहले विधल भाई पतेल जैसे दिगज महान देश भक्तों ने इसी सदन में स्पीकर पत की गरिमा को बढ़ाया है। प्रश्निकाल के दौरान बाल विधायकों ने स्कूलों में करियर काउंसलिंग का मुद्दा, परियावरिन बचाव से संबंदित प्रश्न, नशे को रोकन के लिए सवाल जवाब किये, जिसमें पक्ष में तीखी नोक्षों क देखने को मिली। प्रश्महिनों से जो प्रदेश की सिती हैं, उनसे संबंदित सवाल भी पूछे गए हैं। कि जो चीजे हमने बजट में दिखाई गई है और जिन मुद्दों को हम जनता की इदालत में उठा रहे हैं। अब शानन पावर प्रोजेक्ट का बच्चा सवाल पूछे तो निश्ची तोर पर अश्या रहा होगा। उल से संबंदित सवाल पूछे कि की साल से उल पावर प्रोजेक्ट बन रहा है निश्ची तोर पर अश्या रहा होगा। मुझे लगता है कि सब चीजों का जो हमने बजट प्रस्तुत किया है चाली साल बाद एक ऐसा बजट प्रस्तुत किया है जो ने हमाचल की नीव रखेगा। और निश्ची तोर पर बच्चों की आशाओं के अनुरूप जो सवाल पुछते हैं उस बजट से मिलते जूलते और जो हम पिछले पांच मीनों से अपने मुद्दे उठा रहे हैं उनसे मिलते जूलते हैं तो इसलिए मैं बच्चों का भी धन्यवाद करूँगा क्योंकि 43 ब लोगों की तादा ज्यादा रही है 80 प्रतिशा 70 प्रतिशा 90 प्रतिशा डॉक्टर रहे हैं इंजनियर रहे हैं बकील रहे हैं एडवोकेट सारे तो यह निश्ची तोर पर यह रहे हैं लेकिन हमारा मानना है कि जितना पड़ा लिखा बच्चा आएगा अगर कोई से जो ग्यान अर्जित करता है उसका फैदा समाज को भी होता है यह नहीं है कि एक एड्मिशन ही वाय चुनकर ऐसे भी व्यक्ति होते हैं जो अपने अनुभव से जो प्रैक्टिकल में ग्यान अर्जित करते हैं एक्सपिरियंस इस ग्रेटेस्ट नॉलेच अनुभव सबसे वर्सों के जर्मदिन के औसर पर जो फ्लोरल ट्रिब्यूट का आयोजन आजकल हो रहा है वो अपने आप में बहुत प्रेयरक है बलकि फ्लोरल ट्रिब्यूट एक तरह से वो रस्म अदागी की तरह रीचूल बन गया था उसको पिछले दोड़ाई तिन वर्सों से जो नया प्रियोग उसमें मिला है जिस तरह की प्रतिभाय आ रही है वह अद्भुत है प्रेयरक है हम सब के लिए बहुत ग्यान वर्धक कैसा एक्सपीरेंस है बहुत ही अच्छा जिस प्रकार स्वाइम सुखिंदर सिंग सुखु जी जो हमारे हिमाचर प्रदेश के अच्छे मुझे अड्रेस के तो फीलिंग आ लिए कि हम मैं सच के मुख्यमंत्री के दौर बता और यहां विधान सब्सक्रा में आया है सब्सक्राइब करने की आने वाले समय में करिएगा पर इस मौके ने हमें यह बताया कि हाँ बच्चों की भी कुछ मुद्दे होते हैं और यह मुद्दे कितने जरूरा हैं समाज के सामने आना जानभी आपको खुद जो है वह अपना मंत्री जो बनाए आपने खुद उसको चुनने का मुखा मिला था नए डिसिट्राल मेला नहीं हुआ कि बच्चों ने अपने वीडियो डाले जिन्होंने स्वास्तेमंत्री की दाविधारी इधि जिसकी मंत्रे जो चुने गए थे उनके वोट के अधार पर बच्चे आगे चुने गए थे लगता है आपको किस चीज की नीड है किस चीज की नीड है माचल पर देश्चा और सब्सक्राइब करते हैं बहुत जदा पॉलिटिकली अवेरनेस अब डिजिटल वाल मेला प्लैटफॉर् इसमें आने के लिए क्या-क्या चीज़े ज़रूरी ये प्लैटफॉर्म सिखाता है बच्चो को कंस्ट्रक्टिव बिल्डब के लिए बहुत जरूरी है जो मुद्दे अंदर उठे सीम साब ने कहा है कि जो बच्चों ने सुझाओ दिये हैं उन सुझाओं पर भी अमकाम आप इस और जासा मैंने कहा था कि आप उस दिन बाल Prem सत्र के दिन इस बात को अन्भुव करेंगे कि जो बच्चे जो विश्य है कि और परtoese सब्देशन में और उन पक्ता गहनता विचारों की अभी विक्ति जो है वो आप देखेंगे और आप यह मैसूस करेंगे और हम यह सब रिलाक्स मैसूस कर रहें जो आज के चुने हुए प्रतिनिधी हैं यह पॉलिटीशन्स हैं कि हमें ऐसा लगता है कि आने वाली पीडी अपनी जिम्मेवारी समझने लगी है इसलिए उजल हिमाचल प्रदेश का निर्मान जो सोभाविक है और हम इस बात से जो है पूरी तरह से अब निश्चित रूप से जो है हमें ऐसा मैसूस हो रहा है आप बच्चों के अभी विक्ति से देख लीजिए ऐसा लगता है है बच्चों के अंदर ग्यान की कोई कमीं नहीं है परिवक्ता की कोई ऐसे कमीं नहीं है जैसी जब बच्चे इस तरह के होगे तो समाज भी और जधादा स्चक्थ होग और मुजबूत होगा और समाज सचत हो तो लाजनीती अवश्रक्त तोर पर स्वर्शक्त होगी और सरकारें अपने आप जो अपने दाहित्व हैं उनका निर्भान करेगी। लाइफटाइम्स टीवी के लिए शिमला से सोनी की रिपर उट